आज हम जो प्लान डिस्कस करेंगे उसका साइज है 24 फीट इंटू 26 फीट, यानी कि 624 स्क्वायर फीट। इस प्लान में होगा आज का 2 BHK होगा और इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाएगा 8 लाख 8 लाख हो जाएगा इसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इस प्लान में जो आपको मिल जाएगा यहाँ पर एक मेन गेट मिल जाएगा। मेन गेट का राइट साइड पे आपको एक मिल जाएगा स्टेयर, ये हो गया आपका स्टेयर। यहाँ पर मिडिल में आपको मिल जाता है एक लिविंग स्पेस और यहाँ पर आपका जो कि मेन गेट का लेफ्ट साइड में मिल जाता है आपका एक ओपन किचन और यहाँ पर आपको एक मिल जाता है कॉमन टॉयलेट और यहाँ पर आपको बेहतरीन सा दो ठो बेडरूम, पहला बेडरूम और एक ऐसे दूसरा बेडरूम मिल जाता है। यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट करता हूँ वीडियो को एंड तक देखें, क्योंकि मैं आगे इसका इंटीरियर, इसका डिटेल साइज और इसका डिटेल एस्टिमेट भी आपको दिखाऊंगा। आपको सब कुछ पता चल जाएगा, कुछ भी डाउट नहीं रहेगा दोस्तों। और प्लीज़ दोस्तों चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मैं आपके लिए रोज़ हाउस प्लान अपलोड करता हूँ। प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब ज़रूर करें और शेयर ज़रूर करें। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों। ये जो ऐसे है इसका विड्थ है आपका 24 फीट और ऐसे इसका लेंथ है आपका 26 फीट। ये आपका आज का जो प्लान हम डिस्कस करेंगे उसका फुल व्यू है, उसका फुल व्यू। अभी हम देखेंगे आज का जो 2 BHK का house plan है उसका इंटीरियर। हम इंटीरियर में देखते हैं कि आप घर बनाने के बाद क्या क्या कहाँ पर प्लेस कर सकते हैं, एक ओवरऑल व्यू देते हैं। यहाँ पर जब आपको मेन गेट है, मेन गेट का राइट साइड पर आपको मिल जाता है स्टेयर, जो कि स्टेयर का ऑफ ऐसे हो जाएगा, ऐसे होके आप यहाँ पर लैंडिंग कर सकते हैं। और यहाँ पर आपका शो के लिए यहाँ पर कुछ पॉट भी लगा सकते हैं दोस्तों। जो यहाँ पर आपको एक ओपन किचन मिल जाता है। ओपन किचन का ये आपका स्लैब, स्लैब के ऊपर हम दिए हैं स्टोव और इसी कॉर्नर पे दिए आपका एक सिंक और इसी कॉर्नर पे स्पेस है, यहाँ पर आप फ्रिज रख सकते हैं और यहाँ पर हम एक फ्रिज भी रखे हैं। यहाँ पर मिल जाता है मिडिल में आपको घर में एक लिविंग स्पेस। हम यहाँ पर एक 3 सीटर का एक सोफ़ा डाल चुका हूँ। यहाँ पर आप यहाँ पर चेयर भी डाल सकते हैं, आपकी मर्जी, जहाँ पर ऐसे भी आप डाल सकते हैं, जैसे होगा आपका। जो आपको यहाँ पर एक कॉमन टॉयलेट मिल जाता है। कॉमन टॉयलेट पर हम आउटर वाल पर दिए आपका एक कमर और डोर का लेफ्ट साइड इसी कॉर्नर पर दिए आपका एक वॉश बेसिन और डोर का सामने हम यहाँ पर दिए आपका एक शावर। दोस्तों ये बाथ कम टॉयलेट हो जाएगा। और यहाँ पर जो आपको एक पहला बेडरूम मिल जाता है, पहला बेडरूम पर हम डोर का राइट साइड पे हम यहाँ पर दिए आपका एक ये हो गया आपका एक वेडड्रॉफ और यहाँ पर हो जाएगा आपका एक बेड जो कि आउटर वॉल पर फेस करके हो जाएगा। और यहाँ पर आपको मिल जाता है आपका एक मिरर यूनिट दोस्तों। जो आपका दूसरा बेडरूम है, दूसरा बेडरूम पर भी हम डोर के सामने यहाँ पर एक दिए मिरर यूनिट और यहाँ पर दिया आपका एक बेड और इसी डोर का लेफ्ट साइड में हम दिए आपका एक वेडड्रॉप दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं इसी चैनल पे आपके कमेंट की साइज के हिसाब से वीडियो अपलोड करता हूँ। बेल आइकन को प्रेस कर दे क्योंकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए और प्लीज़ दोस्तों शेयर ज़रूर कीजिए और मुझे सपोर्ट प्लीज़ दोस्तों ज़रूर दीजिए। आप बिल्कुल सपोर्ट नहीं दे रहे हैं, वीडियो को शेयर कीजिए और आप देख सकते हैं अभी सब्सक्राइबर भी कुछ बढ़ नहीं रहे हैं। प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सपोर्ट दीजिए। ये आपका इंटीरियर का फुल व्यू। हम आगे इसका डिटेल साइज एंड इसका डिटेल एस्टिमेट देखेंगे। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अभी हम डिस्कस करेंगे आज का जो है 24 x 26 feet का house plan है उसका डिटेल साइज। ये आपका मेन गेट है जो कि आपका 4 फीट 6 इंच या 5 फीट हो जाएगा। जो यहाँ पर आपका स्टेयर है, स्टेयर का लेंथ यहीं से यहीं से इसी वाल तक हो जाएगा आपका 13 फीट 6 इंच एंड विड्थ हो जाएगा आपका 6 फीट दोस्तों। जो स्टेयर का राइजर है वो है आपका 7 इंचेस और जो स्टेयर का ट्रेड है वो है आपका 10 इंचेस दोस्तों। और यहाँ पर जो आपका ये है आपका ऐसे 3 फीट और ऐसे भी आपका 3 फीट है, ये भी 3 फीट और ये भी आपका 3 फीट हो जाएगा दोस्तों। जो यहाँ पर आपको लिविंग स्पेस मिल जाता है, लिविंग स्पेस का लेंथ है आपका यहीं से यहीं तक आपका 9 फीट 4 इंच एंड विड्थ है आपका 8 फीट 1 इंच। जो आपको यहाँ पर एक ओपन किचन मिल जाता है, ओपन किचन का लेंथ है आपका 10 फीट 9 इंच एंड विड्थ है आपका 8 फीट दोस्तों। और यहाँ पर जो आपको एक किचन का जो आपका स्लैब है ये आपका 25 इंचेस का और जो स्लैब का हाइट है वो फ्लोर लेवल से आपका 32 इंचेस हो जाएगा। और यहाँ पर जो विंडोज है ये आपका 3 फीट का जो कि वेंटिलेशन के लिए ओपन किचन का भी हो जाएगा। जो आपका एक टॉयलेट है यहाँ पर आपको एक कॉमन टॉयलेट, उसका लेंथ है आपका 7 फीट एंड विड्थ है आपका 5 फीट। और जो यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए दिए हैं ये आपका 2 फीट का हो जाएगा। और ये वाल हो जाए आपका पार्टीशन वाल, ये वाल हो जाए पार्टीशन वाल जो कि 5 इंचेस का है और सब आपका ये सब 9 इंचेस का वाल है। हम 10 इंचेस लिए हैं क्योंकि मोटर के साथ 9 इंचेस से 10 इंचेस से फर्क पड़ता है, जो कि हम 10 इंचेस इस वाल को लिए हैं दोस्तों। जो आपको पहला बेडरूम मिल जाता है उसका लेंथ है आपका 10 फीट 9 इंच एंड विड्थ आपका 10 फीट है जी। और यहाँ पर जो आपका इस पर एक डोर है ये है आपका 40 इंचेस का। और यहाँ पर आपका ओपन स्पेस होगा तो ज़रूर विंडोज़ दीजिएगा दोस्तों वेंटिलेशन के लिए। यहाँ पर हम क्लोज मान के लिए हैं और यहाँ पर भी एक क्लोज मान के लिए हैं, इसलिए यहाँ पर विंडोज़ नहीं दिए हैं। यहाँ पर वेंटिलेशन के लिए डोर से ही हो जाएगा आपका। जो इसका दूसरा बेडरूम है, दूसरा बेडरूम पर यहाँ पर एक विंडोज है जो कि 3 फीट का है, जो कि वेंटिलेशन के लिए हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर ओपन स्पेस है। और जो इस बेडरूम का लेंथ है आपका 10 फीट 9 इंच एंड विड्थ है आपका 10 फीट दोस्तों। और यहाँ पर जो आपका एक डोर है ये आपका 40 इंचेस का, जो टॉयलेट का डोर है ये 32 इंचेस दोस्तों। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अच्छा लगा तो लाइक करें और शेयर जरूर करें क्योंकि दूसरों को भी कुछ हेल्प हो जाए। कमेंट करके ये बताएं कि आपको कौन सा साइज का प्लान चाहिए और प्लान कैसा लगा जरूर फीडबैक दीजिएगा दोस्तों। अच्छा लगा तो अच्छा, बुरा लगा तो बुरा, लेकिन ज़रूर फीडबैक दीजिएगा दोस्तों। ये आपका डिटेल साइज का फुल व्यू। और दोस्तों ये जो भी कमेंट किए थे उनका प्लान हो गया है। इफ मिला तो ज़रूर कमेंट कर देना, आपको मिला बोल के आप कुछ बोलते नहीं हैं दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों ज़रूर कमेंट कर देना। हम आगे इसका डिटेल एस्टिमेट देखेंगे, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। अभी हम देखेंगे आज का जो स्मॉल house plan है उसका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 5,20,000 के आसपास। लेबर चार्ज हो जाएगा आपका 2 लाख, इंजीनियर चार्ज हो जाएगा और जो आपका कॉन्ट्रैक्टर चार्ज वो हो जाता है जो कि 10% होता है वो हो जाता है आपका 80,000 दोस्तों। प्लीज़ दोस्तों आपका चैनल home plan 4U को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर जो बेल आइकन होगा यहाँ पर प्रेस कर दे। ये प्रेस करने से ये होगा कि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा दोस्तों। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए दोस्तों और फीडबैक ज़रूर दीजिए दोस्तों, और मुझे ज़रूर शेयर करके ज़रूर सपोर्ट दे। आप बिल्कुल सब्सक्राइब भी नहीं कर रहे हैं दोस्तों, प्लीज़ दोस्तों ज़रूर मुझे सपोर्ट दे। इसमें जो आपका मटेरियल कॉस्ट हो जाएगा जो कि सीमेंट का चार्ज हो जाएगा जो कि 88,000 के आसपास, सैंड के लिए हो जाएगा आपका 32,000, एग्रीगेट के लिए हो जाएगा आपका 40,000, स्टील के लिए हो जाएगा 1,20,000, ब्रिक्स के लिए हो जाएगा आपका 56,000, टाइल्स के लिए आपका मटेरियल का अप्रोक्सीमेटली कॉस्ट हो जाएगा 32,000, प्लम्बिंग वर्क के लिए हो जाएगा मटेरियल कॉस्ट 24,000, इलेक्ट्रिकल के लिए हो जाएगा 24,000, सैनिटरी पर्पज़ के लिए हो जाएगा 20,000, डोर विंडोज के लिए हो जाएगा 24,000, पेंटिंग वर्क के लिए हो जाएगा 36,000, एक्स्ट्रा वर्क सेफ्टी के लिए जो कि मटेरियल के पर्पज़ के लिए एक्स्ट्रा हम रखे हैं 24,000, आप इसे ज़्यादा रखेगा। और जो टोटल मिलाकर अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट हो जाता है वो हो जाता है आपका 8 लाख दोस्तों। ये अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट इसलिए कि ये आपका क्वालिटी, जैसे क्वालिटी का मटेरियल यूज करेंगे उसके ऊपर डिपेंड करेगा और ये लोकेशन के ऊपर डिपेंड करेगा, क्योंकि लोकेशन के हिसाब से आपका लेबर का चार्ज भी डिफर होता है, इसलिए ये अप्रोक्सीमेट कॉस्ट है दोस्तों। ये आपका अप्रोक्सीमेट एस्टिमेट का फुल व्यू है। आज का जो प्लान है उसका PDF आपको इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलते हैं नए वीडियो पे। Thank you दोस्तों।